नमस्कार, मैं हूं शिवम, आप सभी का बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं peoplevspolitics. भारतीय जनता पार्टी के 100 से ज्यादा सांसद ऐसे हैं जो जांच के दायरे में हैं। जांच के दायरे में होने का मतलब यह है कि उन्होंने 5 साल कुछ भी नहीं किया, या जो भी किया वो ऐसा है कि जो जनता को पसंद नहीं आया। कौन है वो सांसद, कहां के कितने सांसद हैं और क्यों भारतीय जनता पार्टी की 100 सीटें खतरे में पड़ रही हैं, आज मैं आपको अपने कार्यक्रम में ये बताऊंगा। मैं ये भी बताऊंगा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए ये चुनाव इन 100 सांसदों की वजह से फंस क्यों गया है, क्यों अमित शाह को ये लग रहा है कि उनके ये जो 100 सिपाही हैं उनको बदल दीजिए, अगर नहीं बदलेंगे तो निश्चित तौर पर हार हो जाएगी। क्या रिपोर्ट है, किसकी रिपोर्ट है, ये सारी चीजें मैं आपको अपने कार्यक्रम में स्पष्ट करूंगा। और ये बहुत महत्वपूर्ण इसलिए हो जाता है क्योंकि जब भारतीय जनता पार्टी ये नारा दे रही है कि अब की बार 400 के पार, तब अगर ये 100 लंगड़े सिपाही मैदान में उतारती है भारतीय जनता पार्टी तो क्या होगा और क्यों ये 100 सांसद जांच के दायरे में आ गए हैं, ये मैं आपको बताऊं। वैसे जैसा कि आप जानते हैं, अभी 3 राज्यों के जो चुनाव हैं वो भारतीय जनता पार्टी ने जीते, मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़। और भारतीय जनता पार्टी ने इस जीत के बाद नारा दिया कि अब की बार 400 के पार। लेकिन अपने अनुभवी नेताओं, जिसमें शिवराज सिंह चौहान, वसुंधरा राजे और रमन सिंह जैसे नाम थे, उनको हटाया भी ये नारा देने के साथ साथ। अब 400 ऐसे सांसद हैं जिनका भविष्य खतरे में है, जिनकी समीक्षा की जा रही है। और 24 के आम चुनाव से पहले एक बड़ी खबर भारतीय जनता पार्टी के खेमे से आ सकती है। पार्टी कम से कम 100 मौजूदा सांसदों की परफॉर्मेंस रिपोर्ट पर नजर रख रही है और ये कह रही है कि इन सांसदों ने अच्छा काम नहीं किया, जिनका काम शुरुआती सर्वे में अस-, असंतोषजनक पाया गया है। पार्टी इन सीटों के लिए राज्य के मंत्रियों और मौजूदा विधायकों को मैदान में उतारने पर सोच रही है, विकल्प तैयार कर रही है। यानी 100 लोग, 100 सांसद, 100 एमपी जांच के दायरे में है। BJP के पार्टी के जो सूत्र हैं उनके मुताबिक पिछले लोकसभा चुनाव में भाजपा ने नए चेहरों के लिए रास्ता बनाने की कोशिश की थी। 99 मौजूदा सांसदों को उस चुनाव में, 19 के चुनाव में हटाया गया था। एक वरिष्ठ BJP नेता से जब मैंने बात की तो वो ये बताते हैं कि जो पार्टी के लोकसभा उम्मीदवारों के मूल्यांकन की टीम थी उसमें वो शामिल रहे हैं और उनका कहना है कि पार्टी इन सांसदों की सर्वेक्षण रिपोर्ट का आकलन कर रही है और देख रही है कि इन सीटों पर कौन मजबूत उम्मीदवार हो सकता है। आमतौर पर पार्टी कमजोर प्रदर्शन, अ, वाले जो सांसद हैं उनकी जगह पर कुछ मंत्रियों को मैदान में उतार सकती है या मौजूदा विधायकों को मैदान में उतार सकती है और कई कारकों पर भी विचार हो रहे हैं जिससे कि आकलन सही तरीके से किया जाए। दो तरह के सांसदों को हटाया जाता है, एक वो जो कई बार से जीतते आ रहे हैं और इसलिए नए चेहरे को मैदान में उतारने की जरूरत महसूस की जाती है, और दूसरे वो सांसद होते हैं जिनका प्रदर्शन कमजोर रहता है या जो अच्छा काम नहीं करते, पार्टी के पास उस सीट पर भी मजबूत उम्मीदवार खड़ा करना मजबूरी बन जाती है। तो भारतीय जनता पार्टी इस दो तरह के जो एमपी हैं उनको हटाने की कोशिश कर रही है। चुनाव सर्वेक्षण करने वाली एक एजेंसी है एसोसिएशन ऑफ ब्रिलियंट माइंड्स यानी एबीएम, वो जमीनी स्तर से लेकर दूसरे मापदंडों पर 100 सांसदों के प्रदर्शन का लोगों के बीच उनकी उपस्थिति और लोगों की उनके प्रति धारणा, सोशल मीडिया पर उनकी उपस्थिति, उनके निर्वाचन क्षेत्र और केंद्र और राज्य सरकार की लाभार्थी योजनाओं तक लोगों की पहुंच और संभावित विपक्षी कैंडिडेट के आधार पर आकलन ये एजेंसी करती है। और इस एजेंसी की ये रिपोर्ट है कि 100 लोग ठीक से काम नहीं कर रहे। नाम ना छापने की शर्त पर एक केंद्रीय BJP पदाधिकारी ने यह कहा है कि प्रारंभिक सर्वेक्षण के बाद 100 मौजूदा सांसदों का प्रदर्शन वॉच लिस्ट में आ गया है। उनमें से कई तो कई बार के सांसद हैं और ऐसा महसूस हो रहा है कि पीढ़ीगत बदलाव के लिए एक नए चेहरे की जरूरत है उस इलाके में। हालांकि उन पर आखिरी निर्णय लेने से पहले फीडबैक भी लिए जाएंगे, अलग-अलग तरह की जो रिपोर्ट्स आएंगी उसका आकलन भी किया जाएगा, तब निर्णय लिया जाएगा। लेकिन 100 सीटें तो तय हैं जो बदली जाएंगी। एबीएम सर्वे के अलावा BJP का अपना संगठन सांसदों के प्रदर्शन का आकलन कर रहा है, यानी BJP की एक और टीम है जिससे आरएसएस के लोग भी रिपोर्ट दे रहे हैं। उम्मीदवार चयन की प्रक्रिया से पहले प्रधानमंत्री के आधिकारिक नमो यानी नरेंद्र मोदी ऐप पर एक सर्वे भी शुरू किया गया, यह भी मैं आपको बता दूं। और खबर यह है कि ऐप पर करीब 2 करोड़ सब्सक्राइबर हैं। ये लोग भी बताएंगे कि उनके क्षेत्र के जो एमपी हैं वो किस तरह से काम कर रहे हैं। एक हफ्ते पहले ही वहां पर शुरुआत हुई है सर्वे की। प्रधानमंत्री ने शासन और नेतृत्व के अलग-अलग पहलुओं पर जनता की प्रतिक्रिया जानने के लिए ऐप पर एक सर्वे शुरू किया जिसका नाम है जनमन सर्वेक्षण। इसको लॉन्च किया गया है। 14 सवाल है इस सर्वेक्षण में और केंद्रीय योजनाओं की लोकप्रियता, सांसदों का प्रदर्शन और प्रतिवादी के निर्वाचन क्षेत्र के बारे में विशेष बातें इस सर्वेक्षण में शामिल। 2018 में ऐसे ही एक सर्वेक्षण के बाद मोदी सरकार ने पीएम किसान सम्मान निधि लॉन्च की थी, जो किसानों को आय में सहायता देने के लिए बनाई गई थी और इसका फायदा हुआ ऐसा कहा जाता है 19 के चुनाव में। सर्वेक्षण के फीडबैक का इस्तेमाल 2019 के लोकसभा चुनाव से पहले पार्टी ने 35% मौजूदा सांसदों को टिकट देने से इनकार करने में भी किया था, यानी 35% टिकट काट दिए थे भारतीय जनता पार्टी ने इस सर्वेक्षण के बाद। जो नया सर्वे है उसके बारे में ये पता चला है कि नमो ऐप के प्रभारी कुलदीप चहल जो है वो ये सब देख रहे हैं। इन्होंने कहा ये लोगों की नब्ज जानने के लिए सांसदों और कल्याणकारी योजनाओं की प्रतिक्रिया प्राप्त करने के लिए निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और इसका जो डेटा होता है उसको Election में इस्तेमाल किया जाता है। 2024 के चुनाव से पहले सांसदों के खतरे की सूची में जो प्रतिक्रिया है उसको लेकर BJP के कई प्रवक्ता भी अपने अपने तरीके से टिप्पणियां कर रहे हैं, लेकिन कोई खुल के बात नहीं कर रहा है, कोई खुल के ये बताने को तैयार नहीं है कि दरअसल प्लानिंग क्या है भारतीय जनता पार्टी की। लेकिन 2019 के हिसाब से अगर आप देखें तो पिछले महीने हुए चार राज्यों के चुनाव में 21 सांसदों को मैदान में उतारने का पार्टी का निर्णय, राजस्थान में सात, मध्य प्रदेश में सात, छत्तीसगढ़ में चार और तेलंगाना में तीन लोगों को मैदान में उतारा गया। 2024 के लोकसभा चुनाव में नए चेहरे लाने की उसकी रणनीति का हिस्सा था। ये ट्रायल किया जा रहा था कि वो किस तरह से काम कर रहे हैं, क्या माहौल बदल सकता है। मैदान में उतरे लोगों में से 12 ने इसमें जीत हासिल की, जबकि 9 सांसद राज्य चुनाव हार गए। जो लोग इसमें शामिल नहीं हो सके उनमें राजस्थान में देवजी पटेल, नरेंद्र कुमार और भागीरथ चौधरी जैसे नाम हैं। छत्तीसगढ़ में विजय बघेल और मध्य प्रदेश में फग्गन सिंह कुलस्ते और गणेश सिंह जैसे नाम शामिल हैं। तेलंगाना की अगर बात करें तो यहाँ पर बंदी संजय, अरविंद धर्मपुरी और स्वयं बापू राव चुनाव हार गए। तो एक तो इनका टेस्ट हो गया, BJP जान गई कि इसमें कितना दम है जब ये विधानसभा नहीं जीत पाए। और एक बात और, ये भी लोग BJP की कह रहे हैं कि तेलंगाना को छोड़कर तीन राज्यों यानी राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में पार्टी के जीत के बावजूद इन सांसदों के कब्जे वाली ज्यादातर संसदीय सीटों पर नए उम्मीदवार खड़े किए जाएंगे, लेकिन वे जीतने में असफल रहे हैं। इससे पता चलता है कि उन्होंने देश में मोदी लहर के कारण ही 19 का लोकसभा चुनाव जीता था। पार्टी इन सीटों के लिए भी विकल्प तैयार कर रही है, यानी इन लोगों का भी पत्ता कट गया, ये आप समझ सकते हैं। लोकसभा में सबसे ज्यादा संख्या में सांसद भेजने वाले राज्य यूपी में 15 से अधिक मौजूदा BJP सांसदों पर तलवार लटक रही है। 2024 में उनको टिकट नहीं दी जाएगी। उनमें से पांच ऐसे हैं जो 75 साल के ऊपर हो गए हैं, तो उनको भी एक तरीके से अघोषित सेवानिवृत्ति मिल जाएगी, उनको भी हटा दिया जाएगा। जबकि 10 के पास प्रभावशाली प्रदर्शन रिपोर्ट नहीं है, यानी उन्होंने अच्छा काम नहीं किया अपने कार्यकाल में। इसमें कानपुर के सत्यदेव पचौरी, मथुरा की सांसद हेमा मालिनी, प्रयागराज की रीता बहुगुणा जोशी और बहराइच के अक्षय लाल गौड़ 75 साल से ज्यादा की उम्र के हो गए हैं। सांसद दिनेश लाल निरहुआ, इसके अलावा बीपी सरोज, कौशल किशोर, केशरी देवी पटेल, संघमित्रा मौर्य, मुकेश राजपूत, उपेंद्र सिंह रावत, संगम लाल गुप्ता, वरुण गांधी और मेनका गांधी के खराब प्रदर्शन ने उन्हें इस सूची में डाल दिया है और खतरा उनके सामने बढ़ा। ये नाम आप नोट कर लीजिए जिनके नाम मैंने लिए हैं। इसी तरह गुजरात के आठ लोग इसमें हैं, आठ सांसद शामिल हैं। बिहार के दस सांसद शामिल हैं, महाराष्ट्र के दस हैं, मध्य प्रदेश के ग्यारह सांसद इस सूची में हैं जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं जिस सूची का जो BJP ने बनाई है। दिल्ली में गौतम गंभीर और हंसराज हंस के नाम भी इस सूची में बताए जा रहे हैं, जबकि माना यह जा रहा है कि पार्टी हर्षवर्धन और मीनाक्षी लेखी के विकल्प पर भी विचार कर रही है। चंडीगढ़ से सांसद किरण खेर और केंद्रीय मंत्री और गोवा की सांसद श्रीपाद येसो नाइक भी इसी सूची में है। इनके ऊपर भी खतरा मंडरा रहा है कि इनको भी हटाया जा सकता है या इनकी भी कुर्सी जा सकती है। BJP के जो सूत्र हैं वो एक बात और कह रहे हैं, उन्होंने एक बात और कह रहे हैं, उन्होंने कहा कि 2019 में पार्टी ने आंध्र प्रदेश में दो मौजूदा सांसदों में से दो, छत्तीसगढ़ में 11 में से 9, असम में सात मौजूदा सांसदों में से पांच, मध्य प्रदेश में 24 में से 12 मौजूदा सांसदों में से तेरह को टिकट देने से इनकार कर दिया है। गुजरात में मौजूदा सांसदों में से दो, उत्तराखंड में पांच मौजूदा सांसदों में से दो, हिमाचल प्रदेश में चार मौजूदा सांसदों में से दो, बिहार में 21 मौजूदा सांसदों में से आठ, महाराष्ट्र में बासठ मौजूदा सांसदों में से आठ, उत्तर प्रदेश में अड़सठ मौजूदा सांसदों में से 22, राजस्थान में 22 मौजूदा सांसदों में से 6, झारखंड में 12 मौजूदा सांसदों में से चार, दिल्ली में सात मौजूदा सांसदों में से दो को टिकट देने से इनकार किया गया था 19 के चुनाव में, आपको याद। इसका मतलब वो रणनीति एक तरीके से 24 में भी अपनाएगी पार्टी। पार्टी ने तब कुछ सबसे प्रमुख नेताओं को टिकट देने से इनकार किया था, जिसमें लालकृष्ण आडवाणी शामिल थे, मुरली मनोहर जोशी थे, बीसी खंडूरी थे और सुमित्रा महाजन शामिल। इनको टिकट पार्टी ने नहीं दिया था। 19 के चुनाव में बड़ी आय हल्ला हुआ था। एक और जो बात निकलकर सामने आई वो ये कि 2019 का चुनाव अलग चुनाव था, लेकिन पार्टी वरिष्ठ नेताओं को सेवानिवृत्त करना उस समय चाह रही थी, क्योंकि प्रधानमंत्री एक बदलाव चाहते थे और बिना किसी भार के अपनी नई टीम बनाना चाहते थे। तब जो स्थितियां थी वो इस बार नहीं है। अब वरिष्ठ नेताओं को जबरिया सेवानिवृत्त देने की ऐसी कोई आवश्यकता नहीं है, लेकिन पार्टी को एक चेंज चाहिए, एक बदलाव चाहिए। ये प्रक्रिया को जारी रखना चाहती है और सत्ता विरोधी लहर को भी कम करना चाहती है। ये सच है कि संसद चुनाव में मतदाता पीएम मोदी को ध्यान में रखकर वोट करते हैं, जो BJP को वोट करते हैं, लेकिन एक बड़े संगठन में रोटेशन होना जरूरी होता है, वो ये BJP इस बार दिखाने वाली है। तो कुल मिलाकर जो मैंने आपको बताया, जिन सौ लोगों का नाम इस सूची में है, उस सूची को अगर आप देखेंगे तो आप ये अंदाजा लगा पाएंगे कि भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से चौबीस के चुनाव में जाने वाली है, किन लोगों पर खतरे की घंटी मंडरा रही है और कौन इस बार किनारे किए जाएंगे। तो अगर आपका भी इस लिस्ट में आपके सांसद का नाम है तो आप ज़रूर देख सकते हैं। मैंने जिन सांसदों के नाम आपको बताए हैं उनकी तो ये पूरी संभावना है कि टिकट कर सकती है। बहुत शुक्रिया आज के कार्यक्रम देखने के लिए। कार्यक्रम आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए। मुझे इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया।